नमस्कार बच्चों, मैं Vijay Kumar Sain Nav Bharti study circle में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं। और आज फिर हम आज एक मैजिक क्लास के अंदर कुछ अलग सीखने जा रहे हैं। और आज की जो हमारी मैजिक क्लास है, उस मैजिक क्लास में हम इंग्लिश के बारे में पढ़ेंगे, इंग्लिश की कुछ स्पेलिंग्स जो होती हैं उनके बारे में जानेंगे। अक्सर ये देखा जाता है कि ये प्रॉब्लम सुनने में आती है कि बच्चों को इंग्लिश की जो स्पेलिंग्स जो होती है वो याद नहीं होती है। आज हम रोचक तरीके से कुछ डिफरेंट टाइप से, कुछ अलग तरीके से हम इंग्लिश की स्पेलिंग्स जो होती है उन स्पेल्स को याद करेंगे। हिंदी मीडियम के बच्चों को अक्सर शिकायत रहती है कि सर हमें स्पेलिंग्स याद नहीं होती। मैं आपको पूरा विश्वास दिलाता हूं, अगर आपने आज के इस वीडियो को पूरे ध्यान से देखा तो जो जो स्पेलिंग्स मैं आपको यहां बताने जा रहा हूं उनको आपको दोबारा याद करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। मेरा विश्वास है कि आप इस वीडियो को एक बार नहीं दो बार देखोगे और जो स्पेलिंग्स आपने एक बार आज देख ली उन स्पेलिंग्स को आप बिल्कुल फिक्स माइंड कर लोगे। तो चलते हैं वर्ड की ओर। न केवल ये जो स्पेल्स हैं, ये स्पेलिंग्स जो हैं, ये आपको छोटी क्लास में, अभी तो आपके कॉम्पिटिटिव जो एग्जाम्स होते हैं, चाहे आपके हाई कोर्ट्स के हो, चाहे आपके एलडीसी के हो, या आपके पुलिस कांस्टेबल के हो, या रीट के हो, या आपके और किसी किसी भी ग्रेड के टीचर्स के हो, आरएस के हो, मतलब इसमें आपको Synonyms जो है, एंटोनिम्स जो है, ठीक है, वो भी आपको साथ के साथ क्लियर होते चले जाएंगे। तो चलते हैं हम स्पेलिंग्स की ओर और पढ़ते हैं उनके Synonyms के साथ, उनके हिंदी अर्थ के साथ एक विशेष तरीके से, ठीक है। आज की जो मेरी पहली जो स्पेलिंग्स है, इंग्लिश में हम सबसे पहले आज पढ़ रहे हैं futility, F U T I L I T Y। Futility जो है इसका मतलब होता है व्यर्थ या बेकार।
फ्यूटिलिटी का मतलब होता है व्यर्थ या बेकार, ठीक है। अब व्यर्थ या बेकार की अगर हम बात करें, इसको कैसे याद करना है, तो देखो यहां पर futility, F U T I, फूटी। फ्यूटिलिटी को कैसे याद करना है कि ये कैसी है, फूटी टूटी है। कैसी है, फूटी टूटी है। लिटी मतलब टूटी है। अब सीधी सी बात है कि जो फूटी टूटी है वो तो हमारे लिए क्या होगी, बेकार होगी ना। तो जो चीज हमारे लिए फूटी टूटी है वो क्या होगी, व्यर्थ होगी, बेकार होगी। आप कोई भी चीज लेने जाए और अगर वो चीज आपको फूटी मिल जाए, टूटी मिल जाए, तो बोलो वो चीज क्या होती है, बेकार होती है। फ्यूटिलिटी, ठीक है, इसका मीन्स क्या है, व्यर्थ है, इसका मतलब क्या है, बेकार है। तो ये फ्यूटिलिटी मतलब बेकार। तो अब बात करते हैं इसके Synonyms की बात करते हैं, इसके पर्यायवाची की बात करें तो फ्यूटिलिटी जो है उसका जो Synonyms है वो क्या बन गया, यूजलेस। बच्चों क्या बन गया, यूजलेस, ठीक है। तो हमने बात की फ्यूटिलिटी, अक्सर कॉम्पिटिटिव एग्जाम के अंदर भी पूछे जाते हैं ये मीनिंग्स, ये स्पेलिंग्स और इनके Synonyms, ठीक है, कि निम्न में से यूजलेस के लिए कौन सा शब्द काम में लिया जाता है, तो यूजलेस के लिए फ्यूटिलिटी जो शब्द है वो काम में लिया जाता है, ठीक है बच्चों। दूसरी स्पेलिंग की ओर चलते हैं। तो दूसरी स्पेलिंग है सेलुब्रियस। सेलुब्रियस का मीनिंग क्या है, सेलुब्रियस का Synonyms क्या है, तो देखो सबसे पहले सेलुब्रियस को याद करें तो सेलुब्रियस, यहां पर यह वर्ड निकल रहा है सेलू। सेलू से याद करना है आपको सल्लू भाई। सल्लू किसको बोलते हैं? सल्लू बोलते हैं सलमान खान को। सल्लू किसे बोलते हैं? सलमान खान को शॉर्टकट में क्या बोलते हैं? सल्लू बोलते हैं। और सल्लू कैसे हैं? हेल्दी है, ठीक है। सल्लू कैसे हैं? हेल्दी है। उनकी बॉडी शॉडी जो है, उनका जो हेल्थ वेल्थ है बहुत अच्छी है, तो उनकी हेल्थ वेल्थ अच्छी है तो सल्लू कैसे हैं? हेल्दी है। बोलो सल्लू कैसे हैं? हेल्दी है।
सलमान खान कैसे व्यक्ति है? तो सलमान खान सल्लू जो है वो हेल्दी है, तो सेलुब्रियस, सेलुब्री, सेलुब्री वैसे भी सेलिब्रिटी है वो, ठीक है। तो सेलुब्री कैसे है? सेलुब्री हेल्दी है, तो हेल्दी इसका Synonyms हो गया। और सेलुब्रियस को याद करने का ट्रिक क्या हो गया कि सल्लू मतलब सलमान खान, और सलमान खान क्या है? हेल्दी है, ठीक है। तो ये आपको याद हो गया होगा, मतलब स्वस्थ, ठीक है। चलते हैं अगली स्पेलिंग की ओर। अगली जो हमारी स्पेल है वो है L A B O R I O U S, laborious. L A B O R I O U S, laborious, laborious. जी हाँ, अब लेबोरियस की अगर हम बात करें तो देखो लेबोरियस में हमारे सामने एक वर्ड आ रहा है लेबर। लेबोरियस में हमारे सामने एक वर्ड आ रहा है L A B O R I O U S. इसमें हमारे पास एक शब्द आ रहा है लेबर, और लेबर से बना है लेबोरियस। अब लेबर जो होते हैं वो कैसे होते हैं? वो हार्ड वर्कर होते हैं। लेबर कैसे होते हैं? हार्ड वर्कर। तो हार्ड वर्किंग। लेबर का सिनोनिम कैसे बना? Hard working. Labour का जो पर्यायवाची है वो क्या बना? Hard working. और स्पेलिंग याद कैसे करेंगे? ते, तो एल ए बी ओ आर, ठीक है, ले, देखो एल ए ले, क्या ले? तो भैया बोरी ले, क्या ले? बोरी। लेबर तो बोरी उठाते हैं, तो एल ए ले, बी ओ आर आई बोरी, ले बोरी, O U S, O U S, ठीक है, लेबोरियस, ले बोरी। एक, एक मजदूर दूसरे मजदूर से क्या कह रहा है? ले बोरी, तो बोरी पकड़ा रहा है उसको, आस यानी हमारी, ले हमारी बोरी पकड़, तो याद भी हो गया लेबोरियस। तो लेबोरियस मतलब हार्ड वर्किंग, ठीक है। तो ये स्पेलिंग कंप्लीट। चलते हैं हम अगली स्पेलिंग्स की ओर, ठीक है। तो आइए, अगली जो हमारी स्पेलिंग है वो है D I L I G E N T, diligent. आप डिलीगेंट को कैसे याद करें, इसका मीन्स क्या होता है, इसका Synonyms क्या होता है? सो सिंपल। देखिए, आपको मानना है दिल्ली मतलब ये D I L I, Delhi. Delhi को क्या मानना है? आपको मानना है कि ये दिल्ली है। ये क्या है? दिल्ली है, ठीक है। और ये जो जेंट है इसका मतलब क्या है? जेंटलमैन मतलब पुरुष। जेंट मतलब क्या है? पुरुष। तो दिल्ली जेंट मतलब दिल्ली के जो जेंट मतलब पुरुष जो हैं वो बहुत ही क्या होते हैं? वो बहुत ही हार्ड वर्किंग होते हैं, बहुत ही मेहनती होते हैं। दिल्ली के जो लोग हैं बहुत ही हार्ड वर्किंग होते हैं, बहुत ही मेहनती होते हैं, ठीक है। क्योंकि दिल्ली के अंदर आपको पता है वैसे भी कि बहुत मेहनत करनी पड़ती है, वहाँ की पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है, वहाँ पर कामकाज की बहुत अधिकता है, तो वहाँ के लोग भी कैसे होते हैं? मेहनती होते हैं। तो आपको याद करने का सो सिंपल तरीका है दिल्ली गेंट कि दिल्ली के जो जेंट है मतलब पुरुष जो है, आदमी जो वहाँ के हैं, वो बहुत ही मेहनती है, बहुत ही लेबोरियस है, बहुत ही हार्ड वर्कर है, ठीक है। तो आपको याद हुआ। चलते हैं अगले स्पेलिंग की ओर। तो अब बढ़ते हैं अगली स्पेल्स की ओर, ठीक है। तो हमारी अगली जो स्पेलिंग है वो है A B O R T I V E, abortive. Abortive कैसे याद करें सर? सो सिंपल। देखिए यहां पर ए बी अब ओ आर और ट्यू, ट्यू का मतलब है टीवी। अब और टीवी मत देखना, अब और टीवी मत देखना, नहीं तो क्या हो जाओगे? असफल। अब और टीवी मत देखना, नहीं तो क्या हो जाओगे? असफल, अनसक्सेसफुल।
U N S E C E double S F U. तो अब और टीवी, अब और टीवी मत देखना, अब और टीवी मत देखना, वरना क्या हो जाओगे? असफल मीन्स अनसक्सेसफुल, ठीक है। U N S U C E double S F U L, है ना। अब और TV, A B O R T I V E, अब और टिव, अबॉर्टिव मीन्स अनसक्सेसफुल। अब उसकी ट्रिक हो गई, अब और टीवी मत देखना, अब और टीवी देखोगे तो क्या हो जाओगे? असफल, ठीक है। तो अब और टीवी मीन्स अनसक्सेसफुल। तो देखा हमने, बातों ही बातों में याद कर ली ना, अब और टीवी। चलते हैं अगली स्पेल्स की ओर। अब हमारी स्पेलिंग है वो है लेथार्जी। देखिए L E T H, lethargy, L E T H A R G Y, lethargy. Lethargy कैसे याद करनी है, इसका मतलब क्या होता है? तो देखो इसमें से जो वर्ड निकल रहा है हमारे सामने वो निकल रहा है लेटा हुआ राजी, है ना। जो व्यक्ति लेथार्जी, जो हमेशा लेटा लेटा ही राजी रहता है, जो राजी कब रहता है? हमेशा लेटा रहे, हमेशा पड़ा रहे, सोया रहे। अब बताओ, जो व्यक्ति हमेशा लेटा रहना राजी रह, पसंद करता है, हमेशा लेटा रहना पसंद करता है, तो वो कैसा होगा? वो आलसी होगा। तो लेथार्जी मतलब आलसी, लेथार्जी मतलब क्या होगा? आलसी। Spelling L E T H A, लेथा, हाँ लेथा या लेटा, और R G Y lethargy, lethargy मतलब आलसी, ठीक है। मीन्स लेजीनेस, मीन्स क्या होगा इसका? लेजीनेस, ठीक है। L L A Z I, L A Z I N E double S, laziness, laziness. देखो इधर लेथा है, ठीक है, अब लेटे लेटे को कोई बोल उसको खड़ा करता है तो खड़ा नहीं होता, वो तो लेटा ही पसंद करता है, तो हर कोई बोलेगा लेजी। कैसा है बंदा? लेजी है, ठीक है। तो लेजीनेस, तो लेथार्जी और लेजीनेस दोनों क्या हो गए? Synonyms हो गए। इसका मीन्स आलसी। ओके, चलते हैं अगली स्पेल्स की ओर। A double L A Y, allay, ठीक है। अले मीन्स क्या है? अले मीन्स होता है शांत या चुप। देखिए सर कैसे याद करें, सो सिंपल। जब छोटा बच्चा रोता है तो उसकी मम्मा उसको क्या बोलती है? उसकी मम्मा उसको गोदी में लेके बोलती है अले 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 अले। हाँ, उसको क्या बोलती है? अल्ले अल्ले बोलती है, उसको गोदी में लेके अल्ले अल्ले बोलती है। तो अल्ले अल्ले करने से वो बच्चा क्या हो जाता है? चुप हो जाता है, शांत हो जाता है। तो आपको भी कैसे याद करना है? अल्ले अल्ले मतलब चुप हो जाओ, शांत हो जाओ, ठीक है। तो यहाँ पर ये क्या है? अले। और अले का जो Synonyms जो है वो है, Synonyms है C A L M, calm, ठीक है। तो ये हमने इसका क्या पढ़ा? Synonyms, ठीक है। तो लेथ अले मीन्स शांत होना या चुप होना। चलते हैं हम अगले स्पेल्स की ओर, ठीक है। हमारी अगली जो स्पेलिंग है वो है L U N A T I C, lunatic. Lunatic means क्या है? देखिए, एक व्यक्ति जो कि लूना लेके आया, लूना क्या है? एक मोपेड है, ठीक है। एक व्यक्ति जो कि एक लूना लेके आया, पहली पहली बार वो व्यक्ति लूना लेके आया, अब उसको लूना चलाने तो आती नहीं, ठीक है, कि लूना को कैसे चलाते हैं। अब उस व्यक्ति ने लूना को लेके आया, ठीक है, और लूना के वो बार बार टिक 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 करके उसके किक मारता रहा, किक पे किक मारता रहा। जब गाड़ी को स्टार्ट करने के लिए किक मारते हैं, ठीक है, अब उस गाड़ी को उसने इतनी सारी टिक टिक करके किक मारी कि गाड़ी स्टार्ट ही नहीं हुई, और वो व्यक्ति गाड़ी के टिक टिक करके किक मारते मारते क्या हो गया? पागल हो गया।
उस व्यक्ति ने बोला मैं तो इस गाड़ी के किक मारते मारते क्या हो गया, पागल हो गया, लेकिन ये गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही। तो ये क्या हो गया, लूनाटिक मीन्स क्या होता है, मैड, मैड मीन्स पागल, ठीक है। तो लूनाटिक, लूना एक मोपेड है और इस गाड़ी के इसने क्या मारी, टिक टिक करके किक मारी, लेकिन वो गाड़ी क्या नहीं हुई, स्टार्ट नहीं हुई। तो व्यक्ति क्या बोला कि मैं तो इस गाड़ी को स्टार्ट कर करके पागल हो गया, लेकिन ये गाड़ी क्या नहीं हुई, स्टार्ट नहीं हुई। तो lunatic means mad, mad means पागल। चलते हैं अगली स्पेल्स की ओर, और हमारी जो अगली स्पेलिंग है वो है, वो है डिलीटीरियस, ठीक है। तो देखिए डिलीटीरियस क्या है, D E L E T E R I O U S, deleterious. Deleterious जो वर्ड है, डिलीटीरियस ये जो शब्द है ये बना है, ये बना है डिलीट से। किससे बना है, डिलीट। और बच्चों आप जानते हो डिलीट का मतलब क्या होता है? डिलीट का मतलब होता है किसी चीज को हटाना, ठीक है, या उसको मिटाना। अब पता है हम किसी चीज को मिटाते किसको है, हटाते किसको है? कंप्यूटर में कोई फाइल है, कोई वायरस है, हम उसको क्या करते हैं, डिलीट करते हैं। कौन सी फाइल को डिलीट करते हैं? जो हमारे लिए हार्मफुल होती है, जो हमारे लिए क्या होती है, हार्मफुल होती है। तो जो फाइल हमारे लिए हार्मफुल होती है हम उसको क्या कर देते हैं, डिलीट कर देते हैं। तो डिलीटीरियस मीन्स हार्मफुल, नुकसानदेह। स्पेलिंग याद करना सो सिंपल। सबसे पहले किसकी स्पेलिंग याद की हमने, डिलीट की स्पेलिंग याद की, ठीक है। डिलीट की स्पेलिंग के बाद में क्या याद किया हमने, रियस, डिलीटीरियस, ठीक है। डिलीटीरियस मीन्स हार्मफुल, ठीक है। चलते हैं अगले स्पेलिंग्स की ओर, ठीक है। अगली हमारी स्पेलिंग है वो है मोबाइल। अब मोबाइल तो सबके पास होता है, और मोबाइल जो है तो मोबाइल की हम स्पेलिंग याद कर रहे हैं कि मोबाइल जो है इसका मीन्स क्या है, Synonyms क्या है। तो देखो हर कोई व्यक्ति मो-, जब पहले फोन आते थे ना तो एक जगह खड़े होकर के बात करते थे, ठीक है। लेकिन जब से हमारे पास मोबाइल आया तब से हम हेलो, हम घूम घूम के बात करते हैं, हम चलते फिरते बात करते हैं। तो मोबाइल का मीन्स भी क्या होता है, मोबाइल का मीन्स भी होता है मूवेबल। क्या होता है, एम ओ, मोबाइल मीन्स भी क्या होता है बच्चों, मूवेबल, ठीक है। तो देखिए तो स्पेलिंग है M O V A B L E, movable. ठीक है, मूवेबल मीन्स चलता फिरता। तो मोबाइल कैसा होता है, मोबाइल पे हम बातें कैसे करते हैं? चलते चलते। हम कैसे बात करते हैं? चलते फिरते। तो मूवेबल मतलब भी क्या हो गया? चलते फिरते। जब हम मोबाइल पे बात करते हैं तो चलते फिरते बात करते हैं, मतलब क्या निकला इसका? मूवेबल। ओके, चलते हैं हम अगली स्पेलिंग्स की ओर। ठीक है, हमारी अगली स्पेलिंग है C H A R I S M A, charisma. ठीक है, करिश्मा, करिश्मा का मीन्स क्या है? तो देखो, इसको हमको याद भी करिश्मा के तौर पे ही करना है। करिश्मा कपूर का नाम सुना होगा आपने, ठीक है। और करिश्मा जो है वो कैसी है? करिश्मा जो है अट्रैक्टिव है। करिश्मा कैसी है? करिश्मा जो है वो अट्रैक्टिव है। अब करिश्मा अट्रैक्टिव है, आकर्षक है, ठीक है। तो यहाँ पर करिश्मा का मीन्स भी क्या हो गया? अट्रैक्टिव। याद करने का तरीका क्या है सर? याद करने का तरीका सो सिंपल है। देखो, जब भी, जब अगर मान लो कोई आकर्षक चीज हमारे सामने आती है तो उसको एक बार नहीं चार बार उसको देखने का मन करता है। तो चार, C H A R I I समा, हम उसको चार बार आंखों में समाने की कोशिश करते हैं। चार आई समा, ठीक है, चार बार कोशिश करते हैं उसको हमारी आंखों में समाने की। तो करिश्मा, करिश्मा मतलब अट्रैक्टिव, अट्रैक्टिव मीन्स आकर्षक। तो बच्चों, आपको ये मेरा तरीका कैसा लगा? मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये तरीका मेरा पसंद आया होगा। फिर मिलेंगे अगली मैजिक क्लास में, अगले वीडियोस में, ठीक है। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।